Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद को पॉजिटिव और हील कर रहे होंगे। व्यूअर्स चलिए देखते हैं कि राइट now आज आपके पर्सन की Current Energies क्या हैं, उनकी एनर्जीज़ में क्या चेंजेस आए हैं, उनकी फीलिंग्स में क्या चेंजेस आए हैं, what they think about you, what they feel about you. So viewer चलिए देखते हैं, एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, सभी के लिए की जा रही है, इस बात का ध्यान रखें। ये एक जनरल कलेक्टिव timeless reading है। इस रीडिंग को आप किसी भी व्यक्ति के लिए देख सकते हैं, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड कोई भी हो सकता है, ठीक है। सो यहाँ पे किसी तरह की कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि कंडीशंस बाउंडेड ये रीडिंग नहीं होती हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। आपसे ईजिली जो भी बातें कनेक्ट होने रखें, बाकी को इग्नोर करें, क्योंकि जनरल कलेक्टिव रीडिंग है। इस रीडिंग से अगर आपको क्लैरिटी मिलती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी और वीडियोस के लिए व्यूअर्स चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। And guys one more thing, अगर आप पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं तो वीडियो में दिए हुए नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, पर्सनल रीडिंग चार्जेबल रहेगी। ओके व्यूअर्स, तो चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन की एनर्जीज़ क्या है। आप उस व्यक्ति का नाम अपने मन में तीन बार लीजिए जिस भी व्यक्ति को लेके आपको रीडिंग देखना है, ठीक है। प्लीज़ एंजल्स मुझे बताएं, मेरे व्यूअर जिस पर्सन के नाम को मन ही मन दोहरा रहे हैं, जिस व्यक्ति के बारे में जानना चाहते हैं, उनकी Current Energies क्या हैं, उनकी Current Energies क्या हैं। डिवाइन एंजल प्लीज़ वो हमें बताएं, वो राइट नाउ किस एनर्जी में है। Okay, so we have caring connection and the broken heart, healer of the ages. Okay, काफ़ी इंटरेस्टिंग एनर्जी आई है आपके पर्सन की, ठीक है। बॉटम से आ रहा है डोर टू रोमांस, ठीक है। हम्म, सो चलिए कुछ टैरो से देखते हैं यहाँ पे आपके लिए कार्ड्स, आपके पर्सन की फीलिंग को लेके, ठीक है, उनकी एक्टिविटीज़ और उनकी फीलिंग को लेके। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएँ, मेरे व्यूअर जिस पर्सन के बारे में जानना चाह रहे हैं, जिन पर्सन की फीलिंग जानना चाह रहे हैं, उस पर्सन के मन में इनके लिए क्या थॉट्स हैं, वो उनके लिए क्या कर रहे हैं। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएँ, वो इनके लिए क्या कर रहे हैं, उनके क्या थॉट्स हैं। डिवाइन एंजल प्लीज़ वो हमें बताएँ, गाइड करें। हम्म, homeward, grey, storm and the let them go, feast, universe. Wow. So viewers, आई थिंक सो आपको सारे कार्ड्स यहाँ पे विजिबल होंगे। ओके Viewers, सो मैसेजेस मिल चुके हैं आपके पर्सन की तरफ से। सबसे पहले Viewers यहाँ पे ये नज़र आ रहा है कि आप लोगों के कनेक्शन में सेपरेशन हो चुका है, ठीक है। काफ़ी लोग यहाँ पे सेपरेशन से गुजर चुके हैं और ये एनर्जी गाइस यहाँ पे ये भी दिखाई देती है कि आपने या फिर आपके पार्टनर ने, दोनों ने मतलब एक दूसरे से दूर जाने की या एक दूसरे को भुलाने की काफ़ी कोशिशें यहाँ पे की हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने नहीं की हैं फिर आप फिर आप आ, आपके पार्टनर ने नहीं की है, किसी और को डेट करने की, किसी और के साथ में रिलेशनशिप बनाने की, ठीक है, ताकि वो जो कमी है जो बेसिकली सेपरेशन के आ, के बाद आई है आप दोनों के कनेक्शन में, क्योंकि आपने एक दूसरे को बहुत मिस किया है यहाँ पे, ठीक है। एक दूसरे से काफ़ी आप लोगों का अटैचमेंट हो सकता है, एक दूसरे के लिए काफ़ी प्यार हो सकता है, एक दूसरे की आप परवाह बहुत करते थे। ऐसी एनर्जी गाइज मुझे यहाँ पे दिख रही है। बट कहीं ना कहीं कुछ वजह से आप दोनों के कनेक्शन में एंडिंग हुई है, ये चीज़ें यहाँ पे क्लियर कट है। और उससे निकलने के लिए दूसरी तरफ झुकाव या रुझान या बातचीत करना या फ्रेंडशिप बनाना, ये सब चीज़ें यहाँ पे नज़र आती हैं। लेकिन एक चीज़ और है यहाँ पे जो क्लियर कट नज़र आती है, वो ये कि इस कनेक्शन को भुला पाना भी इतना इजी नहीं है, ना तो आपके लिए इजी ना ही आपके पार्टनर के लिए इजी है, ठीक है। वो जो जगह है, वो जो प्लेस है, वो किसी और को चाह के भी आप लोग दे नहीं पा रहे हो, ना फिर आपके पर्सन ना ही आप लोग, ठीक है। ये एनर्जीज बताती है यहाँ पे। और आपके पर्सन का आज भी मुझे ऐसा नज़र आता है कि आपको लेके वही अटैचमेंट है जो आपका है आपके पर्सन की तरफ। और कहीं ना कहीं दोनों के दिलों में अगर देखा जाए ये बात है कि सामने वाले पर्सन से मेरा फिर से रियूनियन हो जाए, पैचअप हो जाए, वो कम बैक कर जाए, ठीक है। हमारे कनेक्शन में जो एंडिंग हुई है, सेपरेशन हुआ है, जो एक तूफान सा आया है, वो हील हो जाए और हम दोनों फिर से एक एक कनेक्शन में आ जाएं, फिर से एक दूसरे को चाहने लगे, एक दूसरे को प्यार करने लगे। तो ये एनर्जी गाइज मुझे नज़र आ रही है, क्योंकि यहाँ पे विश मैनिफेस्टेशन भी है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे नज़र आ रहा है जैसे बार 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 तड़पता है दिल एक दूसरे को देखने के लिए, चाहने के लिए, एक दूसरे से बातें करने के लिए। ये भी एनर्जी गाइज मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। लेकिन हाँ, ये भी है कि आप लोगों के कनेक्शन में ये सेपरेशन को आप रोक नहीं पाए, ठीक है, ना तो आप रोक पाए रोक पाए ना फिर आपके पर्सन रोक पाए। और बहुत समय तक आप लोग दोनों ही इस सेपरेशन में स्टक रहे हो, ना तो मतलब भुलाए बनता था, ना एक दूसरे से मिले बनता था, और दर्द बहुत सहा है दोनों ने। मैं यहाँ पे यही कहूँगी, आपने भी बहुत सहा है, या आपके पर्सन भी यहाँ पे जानते हैं कि ये सेपरेशन ना तो आपके लिए इजी था भुला पाना, ना ही आपके पर्सन के लिए इजी था, क्योंकि एक दूसरे के लिए प्यार ही इतना रहा है, तभी तो दर्द में भी इतनी डीप एनर्जी यहाँ पर आई है कि बार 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 उन्हीं चीज़ों को थॉट को रिमाइंड किया जा रहा है। आज भी आपके पर्सन आपके बारे में सोचते हैं, आपको याद करते हैं, फील करते हैं और समवेयर इनके मन में भी अगर देखा जाए एक थॉट है कि आपसे फिर से ये जुड़ सके, आपसे फिर से ये मिल सके, क्योंकि इनको भी बेशक इन्होंने डेट की हो किसी को, ये यहाँ पे कह रहे हैं कि मैंने किसी को डेट की है, किसी से बातचीत करा है, ठीक है, चाहे वो मेल हो फीमेल हो, और कोशिश की है मैंने आ, मतलब अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की, मूव ऑन करने की, बट वो मुझसे उतने अटैचमेंट में या फिर उस लेवल पे नहीं हो पा रहा है, या मैं वो लेवल उस पर्सन के साथ में फ़ील नहीं कर पा रही या नहीं कर पा रहा जो मैंने तुम्हारे साथ में फ़ील किया, जो केयर मुझे तुमसे मिली, जो प्यार मुझे तुमसे मिला, जो लव हम दोनों के बीच में रहा, वो फॉरगेटेबल नहीं है, उसको भुलाया नहीं जा सकता। तुम्हारी यूनिक जगह है अपनी, तुम्हारी एक अपनी पर्सनालिटी है जो मुझे हर एक में नहीं नज़र आती है। हाँ, ढूँढने की मैंने बहुत कोशिश की है, जैसे कि वो आपको किसी और के साथ में हर वक्त कंपेयर करते हैं, ठीक है। ऐसा नज़र आता है कि जैसे कंपैरिजन चलता रहता है कि ये पर्सन वैसा नहीं है, ये मुझे वैसे बातें नहीं करता है या वैसे बातें नहीं करती है, इसका इसका एटीट्यूड अलग है, बिहेवियर अलग है, थिंकिंग अलग है। इनकी आपके साथ में एक परफेक्ट मैच और बॉन्डिंग मुझे यहाँ पे नज़र आती है, ठीक है। और बार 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 मैं यहाँ पे ये कह रही हूँ कि ये जो व्यक्ति हैं ये अपने आप को no no doubt grow up करने की या इस टफ सिचुएशन निकालने की कोशिश तो कर रहे हैं, बट उनसे वो हो नहीं पा रहा है। अभी भी वो यही कह रहे हैं कि मैं तुम्हें लेके आज भी स्टक हूँ और पता नहीं ये सब चीज़ें कैसे ओवरकम होंगी, तुम मेरी लाइफ में आ पाओगे या नहीं आ पाओगे मुझे नहीं पता, बट मैं स्टिल मैं तुम्हें मैनिफेस्ट करता हूँ या करती हूँ कि काश हमारा रिलेशनशिप पहले जैसा हो जाए, ठीक है, तुम मेरी लाइफ में वापस आ जाओ। हम दोनों के बीच में जो चीज़ें हुई हैं, जो सेपरेशन हुआ है, वो कहीं ना कहीं हील हो जाए, क्योंकि आपके पर्सन यहाँ पर आपको व्यूवर्स नहीं भुला पा रहे हैं, ये कार्ड्स की एनर्जी बता रही है, ठीक है। बेशक आपका रिश्ता बिल्कुल अगर देखा जाए तो एक सिरे से ख़त्म ही हो चुका है, मैं उसको सेपरेशन को यहाँ पे क्लियरली देख पा रही हूँ, ठीक है। लेकिन आज भी वो मेमोरीज़ जब भी याद करते हैं आपके पर्सन, ये हील नहीं हो पाते हैं, रोते हैं, क्राई करते हैं, जस्ट लाइक you, ठीक है। तो ये आपका भी दर्द फील फील कर सकते हैं आपके पर्सन, क्योंकि इनको भी पता है जिस तरह से ये आपसे इमोशनली और एक हार्ट लेवल पे कनेक्टेड हैं, आप भी इनसे उसी तरह से कनेक्टेड हो। बेशक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन हो सकती है आप दोनों के बीच में, पर वो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन भी आपके प्यार को नहीं मिटा सकती है। ये कह रहे हैं जैसे कि आज भी मुझे तुम्हारा इंतज़ार है, ठीक है, आज भी मैं वहीं पर रुका हुआ हूँ या वहीं पर रुकी हुई हूँ जहाँ से हम लोग अलग हुए थे, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं एक इंतज़ार को रिप्रेजेंट करती है सारी की सारी चीज़ें। में भी हो सकता है आपको या फिर आपके पार्टनर को ट्रिपल थ्री नंबर यहाँ पे काफ़ी नज़र आ रहा हो, ऐसी भी यहाँ पे पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है, क्योंकि थ्री नंबर की एनर्जी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, ठीक है।
तो दर्द में तो आप दोनों ही हो, मैं यही बोलूँगी। ना तो आप उन्हें भूल पा रहे हो, ना ही आपके पर्सन आपको भूल पा रहे हैं। Let's see वो आपको लेके क्या बोलना चाहते हैं यहाँ पे, आपको लेके उनकी क्या और थिंकिंग है। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स बताएं वो मेरे व्यूवर्स को लेके और क्या कहना चाहते हैं। Okay, thank you. Okay, four of wands, देखो कार्ड भी क्या आ रहा है आपके लिए, ठीक है। Four of wands, Aries, Aries, Leo, Sagittarius, five of cups की यहाँ पे एनर्जी है। We have a card of chariot, ठीक है, जो रिवर्स में आया है आपके लिए, दी हैंगमैन ऑल्सो, ठीक है, and the queen of wand. They still obsess with you, मैं यहाँ पे यही कहूँगी, क्योंकि इस पर्सन की अगर हम एनर्जीज की बात करें तो आपके कनेक्शन में व्यूवर्स कुछ ना कुछ तो ऐसा ज़रूर हुआ है हर एक की लाइफ के अंदर, जो भी इस रीडिंग को देख रहे हैं, जहाँ पर आपके पर्सन आपके इस रिलेशनशिप को, जैसे मैंने अभी भी बोला कि ये, अ, फॉर फॉरगेट नहीं कर पाए हैं और इनके लिए ये कनेक्शन का टूट जाना ही अपने आप में एक, अ, कंप्लीट शॉक है, लाइफ चेंजिंग मोमेंट है जिसने इनकी लाइफ को चेंज कर दिया है। और यहाँ पे आपसे ये इमोशनली आज भी स्टक हैं, ठीक है। तो आपको पर-, पर्सन व्यूवर्स आपके यही कह रहे हैं कि इफ़ यू थिंक कि मैं तुम्हें भूल गई या भूल गया या मुझे कुछ भी याद नहीं है, तुम्हारे साथ में बिताए हुए पल, तुम्हारे साथ में प्यार किया हुआ वो लम्हा, ठीक है, तुम्हारा, तुम्हारा टच, तुम्हारी ब्यूटी, तुम्हारा, तुम्हारी हंसी, <laughs> यहाँ पर आपकी हंसी काफ़ी अच्छी हो सकती है, आपकी आईज़, आपका बोलना, इस पर्सन को हर चीज़ बहुत याद आती है, ठीक है। तो बेशक आप लोग एक सेपरेशन में क्यों ना हो, कितने ही एक दूसरे से दूर क्यों ना हो, बट वो दूरियां यादों को ख़त्म नहीं कर सकती। यादें तो आती हैं और यादें आती हैं तो रुलाती हैं। और ये पर्सन व्यूवर्स आज भी मुझे आपकी, आपकी यादों में ही स्टक नज़र आ रहे हैं, जैसे मूव ऑन करने की कई बार कोशिश की है, नो डाउट यहाँ पे कई बार नज़र आ रहा है लोगों से रिलेशनशिप में फ्रेंडशिप करना और थोड़ी फ्लर्टी बातें करना, अपने आप को ओपन अप करना, जिसे कहते हैं ना now I am available something like कि, लेकिन फिर भी वो अवेलेबिलिटी दिखाने में ऊपर से तो है कहीं ना कहीं, लेकिन अंदर दिल के अंदर तो आप ही की जगह है जो यहाँ पे फिक्स नज़र आ रही है। और ये पर्सन व्यूवर्स मुझे आज भी नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं इस सिचुएशन से आज भी गुजर रहे हैं, ठीक है। राशि यहाँ पे Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces, इसमें कैंसर स्कॉर-, कैंसर राशि स्ट्रांग हो सकती है। इसके अलावा जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी गाइस यहाँ पे नज़र आती है, ओके। तो यहाँ पे भी बस आपके पर्सन एक ऐसे क्रॉस रोड पे मुझे नज़र आ रहे हैं जहाँ पर इनको समझ में नहीं आ रहा कि इनको करना क्या है, या ये आपसे कम्युनिकेट करें अपनी फीलिंग या ना करें, किस तरह से करें, समथिंग लाइक। क्योंकि मुझे ये पर्सन अपनी फीलिंग से ही, अपने इमोशन से ही, अपनी अपनी आपके लिए जो इस पर्सन के दिल में अभी भी प्यार है, जो अट्रैक्शन है, जो कहीं ना कहीं इस पर्सन को उम्मीद दिलाता है कि आज भी आप उनके हो, उनके ही रहोगे, या फिर आप दोनों का रिश्ता एंड नहीं हुआ है, बेशक ये एंड हो चुका है, लेकिन इस पर्सन को ये चीज़ें, आपकी जो फीलिंग्स है वो चैन से रहने नहीं देती है। हर वक्त आपके पर्सन अपनी फीलिंग से मुझे यहाँ पे फाइट करते हुए नज़र आते हैं, एक तरह की कश्मकश से जूझते हुए यहाँ पे नज़र आ रहे हैं आपके पर्सन। यहाँ पर वो आपको यही कहना चाहते हैं कि मैं अपनी फीलिंग को अवॉइड कर रहा हूँ या कर रही हूँ, बट आई कांट, मुझसे हो नहीं पा रहा। मैं अपनी फीलिंग से आ, मतलब देखा जाए तो फीलिंग्स बहुत बहुत छोटी हैं इनकी एनर्जीज़ के सामने, बट वो फीलिंग एक बार भी अगर आपका ख्याल इस पर्सन के मन में आ जाए तो इस पर्सन को पूरा हिला देता है, अंदर तक झंझोर देता है और उनको चैन से बैठने नहीं देता। तो ठीक है, अगर आपको लगता है कि भाई आपका पार्टनर आपको भूल गया है, वो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करते हैं, ठीक है, उनको फ़र्क नहीं पड़ता है आपके होने से या ना होने से, वो अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, अगर आपको ऐसा लगता है तो नहीं है ऐसा। आपके पर्सन कह रहे हैं कि भाई मेरे दिल में आज भी जो तुम्हारी जो जगह है, जो फीलिंग्स है, वो जब जब मुझे तुम्हारा नाम भी याद आ जाए तो मुझे हिला देती हैं और मुझे उनसे फ़ाइट करना, उनसे ओवरकम करना मुझे डिफ़िकल्ट हो जाता है, इतना डिफ़िकल्ट कि मैं रेस्टलेस हो जाता हूँ या हो जाती हूँ और मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता, बहुत अजीब सी सिचुएशन हो जाती है मेरी, हालात मेरे काबू में नहीं रहते हैं और मुझे इतना ज़्यादा मुझे ऐसा फील होता है कि मैं अभी तुमसे बात कर लूँ, अभी तुम्हारे पास आ जाऊँ, अभी तुम्हें देख लूँ, अभी तुम्हें हग कर लूँ, अभी तुम्हारे साथ में मतलब कनेक्ट हो जाऊँ, इस तरह के थॉट्स मुझे आते हैं और यही सारे थॉट्स मेरी लाइफ में बेचैनी का सबब मेरे लिए बन जाते हैं। तो आपके पर्सन यहाँ पे यही कह रहे हैं कि तुम मेरी आज भी कमज़ोरी हो या मेरी बेचैनी हो तुम, ठीक है, तुमसे दूर रह पाना ही मेरे लिए अपने आप में ही एक तरह की मतलब एक एक ऐसी सिचुएशन है जहाँ से मुझे खुद ओवरकम करना होता है, कोई मेरे पास हेल्प नहीं होती है कि जो मुझे तुम्हारे थॉट से बाहर निकाल दे, क्योंकि मुझे आज भी तुम्हें लेके वही ऑब्सेशन है जितना कभी पहले हुआ करता था, ठीक है। तो ऑब्सेशन की एनर्जी में जब जब आपके पर्सन को आपकी याद आती है, यस डेफिनेटली ये ऐसी सिचुएशन में आ जाते हैं जहाँ पर इनसे फिर कुछ हो नहीं पाता, ये कुछ कर नहीं पाते, कुछ सोच सोच नहीं पाते, लटक जाते हैं आपकी एनर्जी के अंदर, ठीक है। मैं यही बोलूँगी, बेशक इस पर्सन ने आपको सेक्रीफाइस किया है, मैं यही बोलूँगी सेक्रीफाइस करना पड़ा या फिर कोई हालात ऐसे थे कि इनके पास में कोई और चारा नहीं था, but they still obsess with you. ये एनर्जी गाइज यहाँ पे है। सो लेट्स सी यहाँ पे आपके पर्सन चाहते क्या हैं, ठीक है। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएं मेरे Viewers के पार्टनर इस कनेक्शन के लिए आप चाहते क्या हैं।
वो इस कनेक्शन के लिए अब क्या चाहते हैं डिवाइन एंजल, प्लीज़ वो हमें बताएं, गाइड करें। ओके, थ्री ऑफ सोर्ड ही है उनकी लाइफ में, ठीक है। और यहाँ पे भी सोर्ड वाली एनर्जी आई थी, emperor and the page of wands, page of wands. मैं यहाँ पे भी बस एक बात बोलूँगी आपको, ये, ये ऐसी एनर्जी में आपके पर्सन है जहाँ पर वो अपने अपनी फीलिंग को ही यहाँ पे कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। मैं ये नहीं बोलूँगी आपको लेके बहुत कुछ चाहते हैं आपके पर्सन, बट आपको भुलाना भी इस पर्सन के बस की बात नहीं है। गाना मुझे चैनल हो रहा है आपके लिए, I think so may be आपसे रेजोनेट करे। जस्ट लाइक तुझे भूलना तो चाहा लेकिन भुला ना पाए, जितना भुलाना चाहा तुम उतना याद आए, ठीक है। बस ये जो तीन कार्ड देके मुझे यही मैसेज मिला, क्योंकि यहाँ पे कंट्रोलिंग एनर्जी है। मैं अपने इमोशंस को दिखाना नहीं, शो नहीं करना, अपने दिल के दर्द को अपने अंदर दफना के रखना और कोशिश करना उनसे बार-बार निकलने की, उनसे उनको कंट्रोल करने की, ठीक है, उनसे फाइट करने की, वो एनर्जी गाइस मुझे यहाँ पे मिल रही है। तो स्टिल मे भी हो सकता है ये आपको अपनी फीलिंग ना दिखा रहे हों और मतलब इस तरह का आपको लगे ये पर्सन अपनी लाइफ में, अ, मूव ऑन कर गया है या कर गई है, वेल सेटल है, बट इन एक्चुअल में अगर उस पर्सन की रियलिटी देखो तो वो अभी भी स्टक है अपने ही ख्यालों के ताने बाने में और कहीं ना कहीं हर चीज़ को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है या कर रही है ताकि, अ, सिचुएशन जो है वो हैंडल हो सके, ठीक है। इस तरह की एनर्जीज यहाँ पे नज़र आती है। चैनल मैसेज कुछ देखेंगे आपके पर्सन के आपके लिए। Okay viewers, so let's say आपके लिए चैनल मैसेज यहाँ पे क्या आ रहे हैं। तो दिल को कहीं ना कहीं व्यूअर्स इस पर्सन ने अगर देखा जाए, आप ही के लिए मुझे यहाँ पे कनेक्टेड अभी भी रखा हुआ नज़र आ रहा है, बट वो अपने दिल की जो आवाज़ है वो आप तक पहुँचा नहीं रहे हैं, जैसे उसको लॉक सा कर रखा है, ठीक है। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएं मेरे व्यूअर्स इनको क्या बताना चाहते हैं, उनके ट्रू हार्ट मैसेजेस क्या हैं, प्लीज़ वो मेरे व्यूअर्स तक पहुँचाएँ। डिस्टेंस किल्स मी, तो आप दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो इनको मार रहा है, तड़पा रहा है, बेचैन कर रहा है। ये कहीं ना कहीं चाहते हैं आज भी अगर देखा जाए कि आप दोनों के बीच में जो ये डिस्टेंस है वो ओवरकम हो, ठीक है। जो भी चल रहा है आप लोगों के बीच में, क्योंकि मैंने यहाँ पे देखा था मैनिफेस्टेशन को कि कहीं ना कहीं इस पर्सन के दिल में आज भी, इस इस पर्सन के दिल से आज भी ये दुआ आती है, आवाज़ आती है कि आप दोनों एक हो जाएं, बट यहाँ पे एक्शन वाली एनर्जी मुझे नहीं नज़र आ रही, इसीलिए मैंने बोला कि ये कंट्रोलिंग एनर्जी है, ठीक है।
I feel like you still interested in me, आप उनके अंदर अभी भी इंटरेस्टेड हो, ये इस पर्सन को लगता है। You deserve better than me, I am nothing in front of you. तो आप उनके सामने काफ़ी बेहतर हो, आपको कोई भी मिल सकता है। तो कहीं ना कहीं अगर ये आपको बोल रहे हैं आपको कोई भी मिल सकता है, तो कहीं ना कहीं ये अपने पैर जैसे पीछे खींच रहे हैं, मुझे कुछ ऐसा फील हो रहा है। सो that आपको मूव ऑन करने में, अपनी फीलिंग जो एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं आपके पर्सन, आपको मूव ऑन करने में ईजी रहे, ठीक है। आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकें, किसी और से कनेक्ट हो सकें, किसी और के साथ में रिश्ता बना सकें या इन्हें भूल जाएं, तो ऐसा नज़र आ रहा है। इनको ऐसा ही, अ, फील होता है कि इनकी वजह से मे बी आपकी लाइफ काफ़ी, अ, डिस्ट्रॉय हुई है, अप एंड डाउन से गुजरी है। अगर ये आपकी लाइफ में नहीं आए होते तो मे बी आज अपनी लाइफ में आप सेटल होते किसी और पर्सन के साथ में, किसी के साथ में आपकी फैमिली स्टार्ट हो गई होती, या फिर आपको इतने कश्मकश से या अप एंड डाउन से नहीं गुजरना पड़ता, ठीक है। I try to replace you but but now I realise that you are irreplaceable and now you are gone. जब इनको रियलाइज़ हुआ कि आपको रिप्लेस नहीं किया जा सकता, ठीक है, आप एक ऐसे पर्सन हो जिसकी ज़रूरत इस पर्सन को हमेशा रहेगी, लेकिन तब तक इस पर्सन को फील हुआ कि आप अपनी लाइफ में मूव ऑन कर चुके हो। इनको भी ऐसा लगता है कि मूव ऑन कर चुके हो, तो इसलिए कहीं ना कहीं एक्शन में जो एनर्जी आई वो नॉन एक्शन की आई थी। And the last message for you, nobody will care as you do for me. तो आप उनके जैसे केयर कर सकते हो, जैसा प्यार आप कर सकते हो, वो कोई और नहीं कर सकता। बॉटम ऑफ द डेक है आपके लिए, देख लीजिए। I am not quite well to express my feeling, read my eyes to know more. तो मैंने बोला था ये एक्सप्रेसिव एनर्जी नहीं है, तो उसका मतलब यही है आपके पर्सन कह रहे हैं कि मुझे अपनी फीलिंग बताना या दिखाना जताना नहीं आता, लेकिन अगर तुम मेरी फीलिंग जानना चाहते हो तो लुक इनटू माई आईज़, मेरी आंखें तुमसे सब कुछ बोल देंगी, मेरे, मेरे होठ ना बोल सकें, मेरी, मेरे एक्शन ना तुम्हें दिखा सके, बट आंखें तुमसे झूठ नहीं बोल सकती। यानी आप, आप उनकी आंखों को पढ़ लेते हो, उनके हाव भाव को आप पढ़ लेते हो, ठीक है। तो ये भी आपके लिए मैसेज Viewers यहाँ पे है। सो, अगर आपसे ये रीडिंग रेजोनेट हुई है तो इसे क्लेम करें, मुझे, अ, बताएं कितना आपसे रेजोनेट हुआ। और अगर आप पर्सनल रीडिंग चाहते हैं तो वीडियो में दिए हुए नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, पर्सनल रीडिंग चार्जेबल रहेगी। ओके Viewers, तो ये थी आपके लिए reading. Good bye, take care.